हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो ये हमारी बासी रोटियां रखी थी और इस बासी रोटियों के टुकड़े कर रही हूँ मैं। एक्चुअली देखिए, मुझसे ना क्या होता है कि अन्न ना, अन्न ऐसा फेंका नहीं जाता है। जैसे होता है ना कि रोटियां रखी रह गई तो हम उसको अलग कर दें। कई लोग हैं अलग कर देते हैं, पर मैं नहीं करती हूँ। मैं सुबह की शाम खा लेती हूँ, पर ये बहुत ज़्यादा कड़ी हो गई थी क्योंकि मैं इसको ना कपड़े से ढकना भूल गई थी और अभी गर्मी का एकदम सीज़न आ गया तो इसको मैं फ्राई कर लूँगी अच्छे से। और मॉर्निंग का समय है ये, तो ये हमारा नाश्ता हो जाएगा। वो कहते हैं ना रोटी वाला पोहा, और वैसे भी कहते हैं कि बासी जो भी खाना खाओ ना वो प्रेगनेंसी टाइम में बहुत अच्छा होता है और ख़ासकर रोटी खाना चाहिए। तो खैर ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं प्रेगनेंसी में खा रही हूँ, जब नहीं था ऐसा कुछ और बासी रोटियां बच जाती थी तब भी मैं इसी तरीके से तोड़ के क्रश करके या फिर मिक्सी में पीस के और फिर उसको पोहे जैसे फ्राई करो ना बढ़िया मूंगफली टमाटर प्याज से, तो अच्छी लगती है। तो अब देखते हैं हम कैसे करते हैं। हालांकि टुकड़े कर लिए थे ये ना, तीन चार रोटियां थी और क्योंकि एक एक रोटी के लिए पता है कि क्या होती है रोटी की कीमत, वो वही जान सकता है जो इसको इसकी कीमत समझता हो रोटी की, है ना। तो बस हम यहाँ फ्राई हो गया था, वो सॉरी रोटी के टुकड़े हो गए थे। और यहाँ पे हमने प्याज मिर्ची, मूंगफली नहीं थी हमारे यहाँ तो प्याज मिर्ची लहसुन इससे हमने छौंक लगा दिया और साथ में टमाटर डाल लिए हैं। और देव और मैं तो यही खा लेंगे, इनके लिए मैंने पराठे सेक दिए थे। और जो रोटी रखी हुई थी ना, तो उसको क्या किया मैंने, जैसे पोहा में हम पानी डाल देते हैं ना, तो सेम रोटी के टुकड़ों को हमने पानी डाल दिए थे। वो रोटी को ना हमने पानी थोड़ा सा कर दिया था तो ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई, वरना इसके पहले आप देखना था कि थोड़ा सा कड़ी कड़ी थी। तो आप भी इस तरीके से बना सकते हैं स्नैक आइटम में। और ये देखिए अब हमने इसको डाल दिया तो सॉफ्ट हो गई, तो एकदम से ये ना अच्छे से खप जाएंगी, वरना एकदम हार्ड भी थी। आप इसको रसील रसीली वाली सब्ज़ी के साथ भी खाएंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी होगी। अभी यहाँ पे हमारी रोटियाँ फ्राई हो गई है, ये देखिए। और थोड़ा सा चावल भी बचा था रात का, तो वो भी मैंने इसी पे डाल दिया था। और कितना सुंदर लग रहा है ना। तो आ जाइए आप भी कर लीजिए ब्रेकफास्ट, और मैं तो कर ही रही हूँ ना। साथ ही अच्छा मैं आप लोगों को कुछ बातें आ, दो तीन से जब से मैं मतलब ससुराल की जो वीडियो डाली है उसमें आप लोगों का कल का जो कमेंट्स था वो यही बोल रहे थे कि arti अपने घर को ससुराल नहीं मानते हो, और भी कुछ बातें, या आप वहाँ पे काम करते करते ऐसा बोल रहे हो। तो मैं बता दूँ कि देखिए जो मेरे यहाँ का ससुराल का माहौल था ना, वो आप अभी नहीं जानते हैं। एक्चुअली मैंने आपको पहली वीडियोस में बताया है कि मतलब मेरे ससुर जी हैं वो ड्रिंक वगैरह करते हैं, तो वो वहाँ का माहौल थोड़ा सा चेंज था। और इन्हीं सबको देख के सासू माँ ने खुद पर्सनली कहा कि यहाँ पे ठीक नहीं रहेगा, इससे अच्छा वहीं जाओ और वहीं हम आ जाएंगे, है ना। तो ये सब हमारी आपस में बात हो चुकी थी, इसलिए मैं वहाँ पे नहीं हूँ। और फिर मैं आ गई थी, साथ ही मैं अपनी टैबलेट लेके भी नहीं गई थी। तो बहुत सारी बातें हैं जो कि मैं इस वीडियो में नहीं बताऊंगी, ना ही आने वाली वीडियो में कभी शायद जिक्र करूंगी, क्योंकि देखिए कुछ बातें एक रहती है ना, पर्सनली बातें रहती हैं, वो कहते अपने तक ही सीमित रहे तो ही अच्छा है, और मुझे नहीं बतानी चाहिए, मुझे लगता है। तो इसी वजह से। और ये भी बता दूं, आप कह रहे थे कि सासू माँ आपका इतना ख्याल रख रही, फिर भी आप, तो देखिए वो मेरा अभी भी रख रही है, साथ ही वो मेरे पास ही आ जाएंगी और वो मेरे साथ ही रहेंगी डिलीवरी तक, फिर वो यहीं पे रहेंगी, क्योंकि वहाँ रहना वो नहीं लग रहा था ना उनको लग रहा था, ना मुझे लग रहा था, ना मेरे हस्बैंड को लग रहा था। और फिर इसलिए मैंने कहा रहने दो। और रहा देव का पेपर भी, दो पेपर उसके बचे हुए हैं। अच्छा, तो खैर हम उसकी ड्रेस वगैरह तो सब लेकर गए थे, सब कुछ व्यवस्था लेकर गए थे, पर कि वहीं से स्कूल भेज देंगे। पर यही था ना कि मेरा मेरा था, क्योंकि आपको पता है कि बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं एक साथ चीज़ को लेके। तो हम यहाँ पे घर पे आ गए थे और बस फिर काम का डेली का था, और बहुत सारी चीज़ें ना मेरे इनमें डस्ट वगैरह हो गई थी। और मैं बता दूं कि अब जो मेरे डिलीवरी का बहुत समय नज़दीक से नज़दीक आ चुका है, तो कभी भी कभी भी कुछ भी हो सकता है मुझे, मतलब जैसे लेबर पेन या कोई भी चीज़ें प्रॉब्लम, तो ये सब तो हम कर नहीं पाएंगे। तो पहले की वीडियो में आप लोगों से बताया था कि मैंने बाकी घर का क्लीन काम कर लिया है, बस किचन रह गया था, सो आज मैं ये भी निपटा ले रही हूँ।
पेन मुझे था। आप लोग कह रहे अब सोच रहे होंगे आरती तो कल बोल रही थी मुझे स्टिचिंग टाँकों में था, तो आज जब ये मंडे को मैं काम कर रही हूँ, मंडे को ही हमें जाना था और दर्द था तो बुखार भी था मुझे, हल्का सा था। अच्छा, तो डॉक्टर ने मुझे टैबलेट बोली कि आप दर्द की नहीं खाओगे। हमारे डॉक्टर के कोई भी डॉक्टर ने दर्द की दवाई मना की है क्योंकि प्रेगनेंसी टाइम है। मैं आंगनबाड़ी भी गई थी, उन्होंने ही मना किया है। तो बोले आप ठंडे पानी की सिकाई कर सकते हो, बर्फ़ की सिकाई नहीं कर सकते हो टाँकों में, पर उससे कर सकते हो। और गर्म कपड़े से तो सिकाई बिल्कुल भी नहीं करना है। ऐसे होता है ना, हम अपने अपने तरीके सोचते रहते हैं कि हमें चोट लग गई है, हमें कहीं दर्द हो रहा है, स्वेलिंग हो गई है, तो ऐसा कुछ भी मुझे अपने आप से नहीं करना, अपने तरीके से नहीं करना है। और यहाँ पे बस मैं आराम आराम से बैठ के ही मैंने आज काम किया है, कोई भी खड़े होने वाला काम नहीं किया है। क्योंकि देखिए, और डॉक्टर ने ये भी बताया कि ना जे बच्चे की ग्रोथ हो रही है तो उसकी वजह से पेट बड़ा हो रहा है, इस वजह से वो टाँकों में खिंचाव पड़ रहा है। और साथ में जब प्रेगनेंसी रहती है पूरी नाइन मंथ की, तो किसी को नाइन मंथ तक पेट खुजाता है, किसी को लास्ट ट्राइमेस्टर में ज़्यादा खुजलाहट होती है। तो इस वजह से तुमने वहाँ पे ज़्यादा खुजा लिया, वहाँ पे ज़्यादा तकलीफ़ हुई होगी, क्योंकि वो जगह तो ऑलरेडी नाजुक रहती ही है। इस वजह से उन्होंने कहा कि आ, हो सके तो कोई क्रीम वगैरह ऐसी लगाना कि जो बहुत लंबे समय तक मॉइस्चराइजेशन रखे पेट को, उससे तुम्हें स्टिचिंग नहीं होगी, साथ ही बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। और क्या होता है कि रगड़ भी लगती है ना, पजामे पहनो, नाड़े पहनो, गाउन कंफर्टेबल फील करती हूँ मैं, पर वही है ना कि गाउन में भी लगता है कि यार पेट बहुत ज़्यादा बाहर दिख रहा था, फिर मैं नहीं पहनती हूँ। खैर कोई बात नहीं। और यहाँ पे भी देव के पेपर रह गए हैं दो, तो मैं उसको <coughs> ड्राइंग का उसको ड्राइंग बनाना बता रही थी। और क्या आप लोगों से बताऊं, तो इसीलिए किसी को बिना जाने सोचे पहचाने ऐसा कुछ भी जज मत करिएगा। और मैंने यही कहा था अपने टाइटल में भी यही लिखा था। अच्छा, कई लोग क्या है टाइटल से भी जज करने लगते हैं कि हाँ ससुराल में बातें सुननी पड़ती हैं। तो मैंने इसीलिए कहा था कि ये बातें नहीं कि ये काम नहीं कर रही, वो काम नहीं कर रही। मैं काम के पीछे कभी भी नहीं भागती हूँ कि काम से मैं पीछा करूँ। इनफैक्ट मुझे अच्छा लगता है काम करना, पर वही है ना जो आपको रीज़न मैंने बताया, तो बार बार रिपीट मैं कर नहीं सकती हूँ। आई होप कि आज की वीडियो से आप समझ गए होंगे, जान गए होंगे।
और जैसे जैसे समय नज़दीक आते जा रहा है ना तो मेरे कहीं सी, सीने में ऐसा जलन टाइप का होता है, कहीं पेट में नीचे साइड दर्द होता है, फिर बंद हो जाता है।
तो जैसा कि मैं आपको बता दूँ, आप लोग के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आरती आपके 2 दिन भी नहीं टिक पाए, यहाँ से कहकर गए थे कि डिलीवरी वहीं कराएंगे। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि मैं अपनी टैबलेट भूल गई थी। ऊपर से वहाँ का खुद माहौल इतना ज़्यादा चेंज हो गया था कि सासू माँ ने कहा कि तुम वहीं रहो घर में, हम खुद ही आ जाएंगे। और उनको अच्छे से पता है जो है ऐसा है। तो माँ जी हालांकि आज सुबह आ जाएंगी मेरे पास ही। और देखिए हर कुछ हम यूट्यूब पे नहीं बता सकते हैं क्योंकि फैमिली मेम्बर्स हमारी थोड़ी सी आ, मतलब कहना चाहिए कि सासू माँ सब जानती है, मैं जानती हूँ। तो उस माहौल को देख के और फिर डिसीजन लिया कि वहाँ रहना उचित नहीं है। यही है। तो आप लोग बिना जाने सोचे किसी को भी ऐसा मत बोलिएगा। और मैंने आप लोग को कल भी बताया था और आने वाली वीडियोस में भी बताया है कि माँ जी ठीक हैं, वो मेरे साथ हैं, अच्छा है, सब कुछ ठीक है और हमारे बीच में से कोई खिटपिट नहीं है, ना ही मेरा। अच्छा, आप लोग ये भी कह रहे थे कि ये तो ससुराल में हमेशा लड़ाई झगड़ा करती रहती, तो ऐसा हमारे यहाँ लड़ाई झगड़ा का कोई माहौल नहीं था, पर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, है ना, बताओ, है ना,
और तो कुछ चीज़ें होती हैं कि जहाँ नहीं मन चल पाता।
नहीं हो पाता है कुछ चीज़ें। और वो मेरे से बेटर मेरे हस्बैंड जानते हैं और मैं जानती हूँ, मम्मी जी जानते हैं। तो यही सब चीज़ों को देख के और है ना, जैसा भी होगा फिर डेली का अपडेट तो आपको देते ही रहेंगे। हालांकि अभी फ़िलहाल मैं बता दूं कि मुझे पेन हो रहा है और हल्का हल्का सा पेन है, देखते हैं। वैसे मुझे जाना था हॉस्पिटल, कल आपको बताया था, जा पाऊँगी तो आप लोगों से ज़रूर बताऊँगी, नहीं जा पाऊँगी तो भी
कल।
कौन। हाँ मम्मी बाथरूम जल्दी काई सी लगी है ना।